Question is, two statement S1 and S2 are given below with regard to four numbers P, Q, R, S followed by the question So, ये question और statement वाला question है, ठीक है? So, सबसे पहले question क्या लिखा हुआ है हमारा? Among four numbers P, Q, R, S, which one is the largest? P, Q, R, S, इसमें हमें largest खोजना है कौन largest है, ठीक है? अब आते हैं statement number 1 पे, S1 R is greater than P as well as Q That means, जो greater है उसको हम right side लिखते हैं R is greater than P and Q P, Q का हमें पता नहीं है, P, Q का relation तो R, P, Q से बड़ा है So, इससे statement में हमें S के बारे में कुछ नहीं पता है इसका मतलब हैं हम largest नहीं बता सकते हैं हम बस R को बता सकते हैं कि R, P, Q से बड़ा है लेकिन S से बड़ा है चोटा है यह हमें नहीं पता चल रहा तो S1 alone is not sufficient to answer the question अब आते हैं S2 पर S2 क्या बोलता है S is not the largest one यह बोल रहा है S largest one नहीं है ठीक है तो S largest one नहीं है मतलब P, Q, R यह यह तीनों में से कोई एक large हो सकता है तो अभी भी हमें largest पता नहीं है तो मतलब S2 alone is not sufficient अब दोनों को match कर देता है ठीक है यह दोनों को match करने से हमें क्या पता चल रहा हमें first equation से क्या पता चल रहा था कि जो R है वो P, Q से बड़ा है लेकिन first equation में हमें doubt था S पे कि S सायद R से बड़ा हो सकता है या छोटा हो सकता है लेकिन अगर second statement merge कर ले तो यहां बोला है S जो है यह largest नहीं है इसका मतलब है S largest नहीं है तो यह but obvious हो गया कि R से बड़ा नहीं होगा S क्योंकि R तीसरे नमबर पर आएगा जो B question आएगा हमारा क्योंकि R के बाद एक ही नमबर हो सकता है जो बड़ा हो सकता है जो कि S हो सकता है और यहां S लिख दिया कि S largest नहीं है मतलब R largest है तो इसका मतलब है कि S1 प्लस S2 अगर दोनों statement को use कर देते हैं तो हम इसका answer बता सकते हैं कि S is the largest among PQRS तो हमारा answer हो जाएगा यहां पर answer option number C S1 and S2 together are sufficient but neither S1 alone nor S2 alone is sufficient to answer the question UPSC CSET 2020 का complete solution का playlist मेरे चैनल पर अबेलेबल है साथ में मैं link description में दे दूँँगा आप वहां से देख सकते हैं और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो का लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू